मंदिर से अष्टधातु का बेशकीमती त्रिशूल चोरी, बदमाश बाबा को दे रहा है त्रिशूल की तरह गायब करने की धमकी। shivpuri जिले की भौंती थाना क्षेत्र के देवको गांव में मंदिर से अष्टधातु का बेशकीमती त्रिशूल चोरी किए जाने का मामला सामने आया है। हैरानी की बात है कि अष्टधातु का त्रिशूल चोरी करने वाला आरोपी त्रिशूल बाबा को वापस देने की जगह अब बाबा को ही त्रिशूल की तरह गायब करने की धमकी दे रहा है। पीड़ित बाबा ने शुक्रवार को इसकी शिकायत पुलिस अधीक्षक कार्यालय में दर्ज कराते हुए आरोपी के कब्जे से अष्टधातु का त्रिशूल बरामद कर वापस दिलाए जाने की गुहार लगाई है। जानकारी के अनुसार योगी प्रेमनाथ निवासी ग्राम देवको तहसील पिछोर जिला shivpuri ने बताया कि वह देवको चंदावनी मंदिर में नाथ जी है। उनके गुरुजी योगी प्रेमनाथ का अष्टधातु का बना 80 से पचासी किलो वजनी त्रिशूल शिवनारायण जाटव मंदिर का ताला तोड़कर उस समय चोरी कर लिया गया जब गुरु महाराज को कोलकाता में अपना इलाज कर रहे थे। मंदिर पर वापस आने पर जब उसे घटना का पता चला तो उसने इसकी रिपोर्ट पुलिस थाने में दर्ज कराई चाहिए, जिस पर गांव वालों ने वहां की कहा कि वह दो तीन दिन में त्रिशूल वापस कर दे, लेकिन अब आरोपी अष्टधातु का बेशकीमती त्रिशूल वापस करने की जगह उसे ही गायब करने की धमकी दे रहा है। बाबा ने आरोपी के खिलाफ कार्रवाई किए जाने और त्रिशूल वापस दिलाए जाने की गुहार पुलिस अधीक्षक कार्यालय में आवेदन देकर की है।
क्या नाम है आपका?
हमारा नाम योगी प्रेमनाथ है।
कहाँ से आए हो आप?
हम देवको चनावनी से आए हैं, खोड़ से।
कौन से थाने में पड़ता है ये?
थाना ये बहुत ही पड़ता है।
तो क्या समस्या लेके आए हो आप यहाँ पे?
ये समस्या लेके आए हैं कि हमारा धूना में से त्रिशूल चोरी हो चुका है।
किसने चोरी किया आपको पता है?
हाँ, शिवनारायण ने चोरी किया है।
इसकी रिपोर्ट नहीं की आपने?
शिवनारायण जाटव, उसकी रिपोर्ट की थी, लेकिन हमारे लिए मतलब गांव वालों ने हमें रोक दिया था कि आप मतलब नाम से रिपोर्ट मत डलवाओ, ऐसी रिपोर्ट लिखवा दो कि त्रिशूल की चोरी हो गई। और जो जिसने हमें विश्वास था कि इसने किया, तो गांव वाले बोले कि हम उससे त्रिशूल आपको वापस दिला देंगे, हमें आश्वासन दिया। लेकिन अब वही गांव वाले हमसे मतलब ना त्रिशूल दिला रहे हैं, ना कोई बात कर रहे हैं। इसीलिए हम श्रीमान महोदय के पास आए हैं कि हमारा त्रिशूल हमें वापस मिले जो चोरी हो चुका है। और उससे हम बोलते हैं कि हमारा त्रिशूल वापस कर दो, तो वो हमें मारने आ जाता है, कभी अपनी बीवी को सामने कर देता है और धमकी देता है कि जिस तरीके से आपका त्रिशूल चला गया है उसी प्रकार से आप भी चले जाओगे, पता नहीं चलेगा।
यहाँ क्या आश्वासन दिया आपको?
हमको ये आश्वासन दिया है कि कल तक कार्रवाई करी जाएगी। ऐसा।